जले में दुरगापुजा को लेकर तैयारियां सुरू हो गई है पूजा 18 दिनों तक चलती रहेगी और मंदिर में परजली दीप अनुरत बिजादस्मी तक जलता रहेगा। पूजा खुलता है इसी करन से सधालू में कौडी लूटने की होड मत जाती है। भगवान को हम वेलकम करते हैं आज निमंत्रन देते हैं जो आप चार दिन के लिए यहां पर आईए यहां चार दिन हमारे साथ रहेए। यह नमंत्रन जो हम देते हैं यह तो पत्री का कही साथ नहीं देते हैं। दंगा के पानी लेके उनको अरपन करते हैं जो भाई यह हम अरपन कर रहे हैं आप हमारे साथ चार दिन के लिए शीव जी के साथ आईए दुर्गामता परिवार के साथ आईए लक्षमि, शरस्वती, कार्ति, गनेश, शीवों सब आपके बाहन, सभी के बाहन और शीव जी सबको लेके आप हमारे यहां पधारिये और हमारे साथ रहे चार दिन के यह तो करिब-करिब कुछ समय उई नहीं थी वह व्लांचंग से पूजा होता है लेकिन लक्रिया तो ripe हमें जाके घाट में जाके वहाँ एक जा हमें अब वहां पर मंदिर के अंदर में तापीत करेंगे और वहां पर दिया जलेगा यह दिया दस्वे तक रहेगा तार्दम जलता रहेगा करती रहे लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छति गरस्त हो जाता है और उसके बचने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बचा तो भविस्वे उसमें बिकलांगता की समस्या आती है जिसे CP कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिंदगी भर बच्चा बिकलांगता से जूच सकता है ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग त्रेपी का सहरा लिया जाता है जन से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग त्रेपी दिया जाए तो उसका CP की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने अबजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने अबजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें भागलपूर पुलीस की मुस्तैदियों ततपरता से एक बड़ी घटना को रोका गया और अपराधी को हतियार के साथ गिरफतार कर लिया गया दरसल SSP आनंद कुमार को सूचना प्राप्थ हुई कि कुछ लोग किसी बड़ी घटना को अंजाम देने वाले हैं जिसके बाद SSP के निर्देश पर पुलीस अधिचक नगर के निगरानी में तता पुलीस उपाधिचक नगर के नेत्रुत में एक बिसेश चापे मारी दल का परवाई की जा रही है बरामदगी समान में देशी पिष्टल देशी कटा कार्थू सामिल है गिरपतार सुरस्ताती शिवम कुमार ताती का अपराधिक इतिहास रहा है करते हो इस लोकेशन पर चापे मारी की गई तो सूरस्ताती के घर पर चापे मारी की गई और उसके साथ शिवम कुमार ताती और तीन और अग्यात लोग थे और चापे मारी के क्रम में एक पिस्टल एक देशी कटा और पांश कार्टूस परामत किये गए और ये लोग संग 3 अपरादी हैं, सूरज ताति के ऊपर total 4 cases है, एक बहुत चर्चित, धूरी इादव हत्यकान्ट में भी यह शामिल था और शिवम ताति के ऊपर भी एक case है, रंगदारी का है, और और भी अपरादी के त्यास हम इनलोग का पता कर रहे हैं, इस टीम में शामिल जो थे वो बरा इनके दोरा सराहनी काम किया गया है और इस प्रकार भागलपूर पुलिस की मुस्तैदी एवं तदबर्ता से बड़ी घटना को रोका गया है और अपरादी हत्यार के साथ गिरफतार किये गए गया है भागलपूर की समाजिक संस्था जीवन जग्ति साथी लगातार विभिन द्रुगटना पर कार करती है इसी कड़ी में सोसाइटी दिल्ली के कॉंस्टिचूसन कलब ऑफ इंडिया में विस्व आपदा रिडक्सन डे के अवसर पर दिनांक 13 अक्टूबर को देज भर के ऐसे जामबाज इनसानितों के गुन से भरे बैक्तित के स्वामी जो संकट में फसे बैक्ति को छोड़ कर आगे नहीं बलकि उनका जान बचाते हैं को राश्टी अस्तर पर लोक नायक जपरकास नरायन आपदा फरिजदा सम्मान समहरों से सम्मानित करेगी एक प्रेस कॉंफरेंस में संस्था के अधश डॉक्टर जे कुमार सिंग ने बताया कि देश में कोई भी समाज एक संस्था इस छेतर में ऐसे लोगों का होसला बढ़ाने के लिए सम्मान सम्मारों नहीं करती बलकि समाज में नेकी के रहा प्रवदत करने के लिए जादा स् एस कारिका में देश के 25 राज्जियों से 561 लोगों को इस सम्मान हे तू चयनित किया गया है जिन में से 61 लोगों को दिल ले बुला कर सम्हारों अस्थर पर देश के लब्द परतिष्थित महानुभाबों के दरा सम्मानित किया जाएगा है। से इस पास्सों मददगार को जिन्होंने कभी न कभी संकट में फसे लोगों की मदद की हैं उनको या सम्मान सम्हारों के बाद उनके छित्र के विधाय कदरा दिलवाने की कोशिस की जाएगी इस सम्हारों में लहाबाद उच्छ नियाले के मुख्य नियाधीस एवं उच्छ तम नियाले के जश्टिस सिवकिर्ति सिंग एंडियरप के संस्थापक सरस्ते एवं केंद्र सरकार द्वरा सुभास चिंडर बूस आपदा आवार्ट्स के पहले विजेता IPS केम सिंग अंग छित्र के सेवा मेडल से सम्मानित बिगरेडियर एस के सिंहा यों कारगिल युद्ध के सौर चक्र विजेता मेजर राकिस सर्मा मुख्य अतिति योंग विशिश्टतिती होंगे और परतिभागी इनके हाथों से सम्मानित होंगे कांगरिस इंटक कारकरताओं ने कहचारी चौक अलेक्ट्रेरियट गेट के समक्ष परदेश अध्यच ओम परकास उपाध्या के नेत्रुत में दिल्ली में पत्रकारों के हुए गिरपतारी की बिरोध में प्रदर्शन किया लोकतंद के चौते अस्थंब पर हमला बंद करो पत्रकारों की आवाज दवाना बंद करो वी स्टैंड विट निूज किलिक जैसे कई नारों के साथ पत्रकारों खिलाप कारवाई के बिरोध में परतिवाद किया गया सभागो संबोधित करते हुए कांगरिस इंटक के परद केंद्र की नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने जिस तरह से जन्पक्षिये पत्रकारों एवं मिडिया कर्मी बंदुओं को जन्ता की जो आवाज को आज जन्ता की आवाज बनकर जिस तरह से सत्य को उजागर कर रहे थे उस सत्य को उजागर से डरीवी मोदी की सरकार ने हमारे पत्रकार बंदुओं पर दबा बना कर उन्हें गिरफतार करने का काम किया ये प्रेश की आजादी पर सबसे बड़ा उठारा घात है और ये प्रेश की आजादी को दबाने के लिए केंडर की डरी हुई दमनकारी सरकार जिस तरह से हमारे पत्रकार बंधों की आवाज को दबाने का काम कर रही है ये कॉंग्रेस पार्टी आज बता देना चाहती है कि इस आवाज को किसी भी कीमत पर हम पत्रकार बंधों को दबने नहीं देंगे और पत्रकार बंधुओं के शाथ कदम में कदम मिला कर हम चलेंगे हम सरकार से मांग करते हैं कि इन पत्रकारों को अभिलम रिहा करे और जो उचित करवाई हो जो उचित आपको आपके तरफ से जो लगे उसको दूद का दूदर पानी का पानी कार पत्रकार बंदुओं को जल से दल रिहाई का काम करे इसकी नियाई जाचो और ये सरकार जो केंद्र की सरकार दिल्ली की दरबार में जो डरी हुई सरकार है ये चुनाओं को देखते हुए जन्ता की आवाज को दबाने का जो काम कर रही है इसकी दवनकारी नितियों को हम कभी भी चलने नहीं देंगे कॉंग्रेस पार्टी इसे कुचल कर रखेगी साथियों आप ही बताए कि आज पत्रकार जो गए चंता की आवाज बन करके रहता है ये महंगाई विरुजगारी यादी मुद्धों को भागलपुर के जवहर लाल नहरू कॉलेज में कॉलेज में कारणत करमचारियों को नो महने से बेतन नहीं मिलने से वो परिसान है उई पोश्टवाटम करमी का कहना है कि हम लोगों को नो महने से बेतन नहीं मिला है जिसका दुर्गा पुजा पर्व की सुरुवात हो गई है पर अब तक विभाग ने नो महने से हमलों को पेमेंट नहीं किया है इसको लेकर वे काफी परिसानियों का सामना कर रहे हैं घर परिवार का पालन पोशन दैनी की स्थिती काफी उदासीन हो गई है दसारा है दिपाबली है छट आने वला है इसमें खर्च है धिया पता के कप्रा लगता देना है हम कैसे इसका आति करेंगे अभी तक मुझे पेमेंट नहीं किया गया इस पेमेंट को लेकर किसी पदादिकारी से बात्चीत हुई थी इससे पदादिकारी से बात हुई थी फिनिस्पल से फिनिस्पल ने जिला पदादिकारी के पास फाइल वेद दिये है लेकिन जिला पदादिकारी से अभी तक फाइल लोट के नहीं आया है जिसके चलते हम क्या मांग करते हैं जिला अधिकारी मोदेश से कुछ ओफिसियल मेटर है वो मांगते हैं वो दिया जाता है लेकिन फिर भी क्या है नहीं है तो तो अफिसियल मेटर है क्या करना चाते हैं कि जल्दी प्रिमेंट हो जाए दुर्गापुजा से पहले सी हम लोग दिया बुदा के अपना बाल बचा के कफ़रा लगता खरिद कर दे नया बस तर्फ होना चाहिए दुर्गापुजा में हर आर्मी पेंता है भागलपूर के सेंडिस कमपाउंड इस्थित इस्टेसन कलब में कलवार सभा भागलपूर इकाई दोड़ा रख्तदान सिविर का भवयाजन किया गया रख्तदान सिविर में युवाओं ने बढ़चण कतिस सालिया कई युवा ऐसे दिखे जो अभी तक दरजनों बार रख्तदान कर चुके हैं वहीं कुछ ऐसे भी युवा दिखे जो पहली बार रख्तदान कर रहे थे रख्तदान कारिक्रम पुदरान कलवार सभा भागलपूर रिकाई के अध्यच गिरीश चिंदर भगते कारिक्रम संयोजक अमीत भगते संड़चक अभै चादरी सचीव नीरज कुमार गौरा भगत मनोच कुमार मीडिया प्रभाई संभु भगत के लावे दरजनों कारिकर अगर आप उसका भ्यावा इस्थिती देखेंगे तो इकम डॉक्मेंटेट है कि 12,000 लोग पर एक दिन बिहार में मट जाते हैं यानि 43,80,000 लोग को जो बताते हैं तो पॉल्स डाटा है अरे आप डॉक्मेंटेट देखें 3-4 मीडिया से रिपोर्ट है तो जो इस्थिती है उसमें लगता है कि सानभूती पुर्वक चाहिए हमानविया ग्राउन पर रग्दान होनी चाहिए अब हमारा कहना होता है कि जब आप रग्दान करते हैं तो दूसरों की जिन्दगी बचाते ही जैसा सर ने कहा एक 18-15 साल लगातार दे सकते हैं चार बार दे सकते हैं 1192 बा सोची कितनी बड़ी बात है अब है कि लोग कहते हमारा क्या फाइदा है तो जब आप रग्द डोनेट करेंगे रग्द जब डोनेट करेंगे तो रग्द के साथ उसकी गंदगी भी बाहर आएगी सरीर की गंदगी भी बाहर आएगी तो लगता है कि हरेक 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 और नया रक्त बनेगा और नया रक्त बनना जो है अगर अगर आप रक्त नहीं देते हैं तो बीच दिन में रक्त टूट जाएगी आच अच्छा मतलब कहने करते हैं स्वास लाव होगा दूसरा है कि आप छे मेने के अंदर इस ब्लड को आप दुबारा प्राप्त कर सकते हैं लोग हादसे के सिकार होने के बाद रक्त करें करें जो गुजर जाते हैं लोग रक्त के अभाब में इसको देखते हुए आज हमारी संस्था कलवार सभा भागलपूर एक निर्ने लिया कि नई भागलपूर में भी हम एक अपने समाज की होर से जागरुकता अभियान है जैसा कि चर्चा है अपना तीन राज चार राज बहुत पिछला राज है जिसमें परसेंटेज रक्त देने वालें की बहुत कम है और हमारा बिहार इसमें यूपी शत्तिसगार एंपी लेकिन देखा जाए तो दिल्ली पंजाव यह कितना अगरसर होकर के रक्तदान की प आनिस सार लो इस सकता है रत और एक वार के दिने से एक रख से वह तीन आदमी की जिंदी बचाएं सकता है आप सोगते कि वह यह अपने लाइफ में कितने आदमी की जिनदी बचा सकता है हम लोगों ने अपने संस्था के ओर से परचार परसार काफी किया, लोग जूटे हैं और अपने संस्था के टारिकरता बंदू और हमारे समाज बंदू भागलपूर में लगातार पाँचवी बार Mr. and Miss Face का भागलपूर सीजन पाँच का आयोजन किया जा रहा है अभी तक चार सीजन तक किया कारिकरम काफी सफल रहा जिसको लेकर इस बार पाँच में सीजन में काफी जोड़ सोड से इस कांटेस्ट को कराया जा रहा है गौर्टलब है कि Mr. and Miss Face और भागलपूर सीजन पाँच में फिल्म जगत के कई मसहूर सेलेबरिटी इस कारिकरम में पहुंचने की संभावना है साथ ही कई जोगे परतिभागी भी इसमें हिस्सा लेंगे यह कारिकरम जल्द आयोजित की जाएगी जिसका रिश्ट्रेशन अभी से प्रादमब हो गया है गौर्टलब है कि इसमें चनित परतिभागी को कई फिल्म एवम एल्बम में काम करने का मौका दिया जाएगा इसकोले कराज प्रेजवार ता कायोजन किया गया जिसमें और्गनाजर साहिद इसमित, बॉलिवूड निर्माता एवम अभीनिता, रवी सुधा चौधरी सीजन चार के विजेता, किसव राधे, इसागुपता, रीचा चड़ा, विनिता सिंग राजपूत, कबीर कस्यप, आरियन राज एवम सो के को और्गनाजर सागर सिं सेजन फाइब का प्रेस्ट को रहा है यहां पे, और मुझे मीडिया के थुरू जो है, इनके माधियम से लोगों को बतना चाहते हैं, कि यहां पे इसेजन फाइब स्टार्ट कर रहे हैं, उनका रेजिट्रेशन स्टार्ट हो गया है, और जिन लोगों अब तक पाशिपेट कर ड़ा हैं, यहां पे आके पाशिपेट करें और अपना रेजिस्टर यहां पे स्टार्ट हो गया यहां पर अच्छे अच्छे सेलिब्रेटी भी आते हैं और आये भी हैं और आने वाले भी हैं तो सीजन फाइफ में काफी सरे सेलिब्रेटी यहां पर रहेंगें